Subscribe कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं tech talks के फ्रेश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech news. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात करते पहले कल के पोल की, यार जहाँ पे सवाल था आपके फोन की नॉचेस और कैमरास को लेके, तो यहाँ पे दोस्तों आप में से 68% ने कहा भैया आपको चाहिए डिस्प्ले में होल फ्रंट फेसिंग कैमरा के लिए। बाकी बोलते दोस्तों 13% लोग के भैया हमको चाहिए स्लाइडर वाला फोन, 9% को भैया चाहिए यहाँ पे ड्यूअल डिस्प्ले और 7% आज भी हैं जिनको नॉच से हो गया है प्यार। तो यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं आज के सवाल की, और सवाल कुछ ऐसा है कि क्या दोस्तों आपको लगता है कि Xiaomi को अभी इंडियन मार्केट में कुछ नया करने की जरूरत है? मतलब जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफी बोरिंग से हो रहे हैं, कुछ भैया यहाँ पे नए अपडेट्स वगैरह हमको देखने को नहीं मिल रहे हैं। आप दोस्तों इसमें क्या सोचते हो बताना, आपकी क्या रहती है राय ऊपर दिए गए पोल में, नीचे कमेंट सेक्शन में, और सारी बातें मिला लो एक साथ एक स्पेशल लाइक के लिए। दोस्तों बात करते पहले अपडेट की, भैया निकल के आता है यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी S10 को लेके, और यहाँ पे दोस्तों जो लीक्स कुछ निकल के आए हैं हमको बताते हैं कि यहाँ पे भैया जो बोखे मोड है वो कुछ और दोस्तों कमाल आने वाला है, जहां पर दोस्तों नाम दिया गया है इसको आर्टिस्टिक लाइव फोकस का। दोस्तों ऐसे में जो बैकग्राउंड ब्लर होता है भैया वो शायद थोड़ा सा और हमको बेहतर देखने को मिलेगा। अब ये रियर कैमरा में होगा या सेल्फीज में होगा दोस्तों वो डिटेल्स वगैरह नहीं मालूम है, लेकिन यहाँ पे गैलेक्सी S10 को लेके बहुत ज्यादा अभी जो है वो लीक्स आने शुरू हो गए हैं। देखते हैं सैमसंग क्या करता है एग्जैक्टली फरवरी के महीने में। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे OnePlus की तरफ से, और यहाँ पे दोस्तों ये एक फोटो लीक हुई है जहां पे दोस्तों देखते हैं यहाँ पे एक नया फोन दिख रहा है OnePlus की तरफ से। अब ये OnePlus 7 है या OnePlus का 5G वाला फोन है वो दोस्तों खैर नहीं मालूम है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों डिजाइन है पीछे दोस्तों थोड़ा चेंज देखने को मिल रहा है, जहां पे जो कुछ सर्कुलर पैटर्न है उसमें शायद आपको दोस्तों देखने को मिल सकती है कैमरा असेंबली, और ऐसे में काफी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं। मुझे उम्मीद है कि OnePlus काफी कुछ नया काम करके लेके आएगा अपने 5G phone में और OnePlus 7 में। देखते हैं कि ये मार्केट में कैसे और कब लॉन्च होते हैं। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, दोस्तों निकल के आता है यहाँ पे Xiaomi के Redmi Go को लेके, और यहाँ पे दोस्तों ये जो है भैया हो गया है सर्टिफाई सिंगापुर में, जहां पर दोस्तों जो फोन है ये आएगा एंड्रॉइड गो के साथ में, और इसमें होंगे भैया बहुत ही बेसिक सी स्पेसिफिकेशन। अगर दोस्तों ये फोन India में आएगा तो भैया देखते हैं कैसा कमाल करेगा काम और ऐसे में किस प्राइस पे आता है। अगर तो ये 5000 के ऊपर गया ना तो फिर मजा नहीं आएगा, लेकिन हाँ अगर ये 3-4 हजार रुपए के आसपास का कुछ फोन हुआ जहां पे 1 GB RAM है, लिमिटेड हार्डवेयर है, लेकिन फिर भी चल रहा है एंड्रॉइड गो, तो वो एक अच्छी बात हो सकती है। लेकिन अगर प्राइस 5000 के ऊपर गई तो सेंस नहीं बनता एंड्रॉइड गो को लेने का। खैर अभी देखते हैं फिलहाल कि ये फोन जो है ये मार्केट में कब, कहां, कैसे, किस प्राइस पर लॉन्च होता है। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट भी निकल के आता है यहाँ पे स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एआई को लेके, और यहाँ पे दोस्तों इन्होंने एनालाइज किया कुछ 1 बिलियन सैटेलाइट इमेजेस को, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूरे यूनाइटेड स्टेट्स में जितने भी सोलर पैनल्स थे उन सबको दोस्तों कर लिया आइडेंटिफाई। तो मतलब यहाँ पे दोस्तों नंबर है वो कुछ 1.47 मिलियन सोलर पैनल्स हैं जिसको दोस्तों एग्जैक्टली यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लिया गया एआई की मदद से। तो यार ये भी अपने आप में एक काफी कमाल बात है कि आप जो है वो सैटेलाइट इमेजेस के चलते नीचे जो चीजें हैं उनको आइडेंटिफाई कर सकते हो और उसके बाद में उनके लिए कुछ और आप बेहतर चीजें प्लान भी कर सकते हो। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के निकल के आता है यहाँ पे Meizu India के सीईओ की तरफ से, और वो ये बोलते हैं कि भैया अभी जो है वो हमको कुछ एक डिफरेंट स्ट्रेटजी जो है वो लगानी पड़ेगी ताकि हम इंडियन मार्केट में जीत पाएं, और इंडियन मार्केट के लिए जो बेस्ट स्ट्रेटजी है वो यही है कि सही प्रोडक्ट सही प्राइस पे आता रहे तो लोग खुश होते रहेंगे, लोग फोन पसंद करते रहेंगे, परचेज करते रहेंगे। आपको दोस्तों क्या लगता है कि Meizu India में कुछ कमाल कर सकता है कि नहीं, बताना जरूर नीचे कमेंट्स में। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, भैया निकल के आता है यहाँ पे Flipkart की तरफ से, और यहाँ पे शायद दोस्तों Flipkart जो है वो अपनी कुछ एक नई वीडियो स्ट्रीमिंग सर्विस लेके आ सकता है, ऐसे दोस्तों कुछ एक लीक से निकल के आ रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों Flipkart और अमेजॉन का भैया बहुत ही तगड़ा कंपटीशन है। अभी यहाँ पे अमेजॉन के पास तो अमेजॉन प्राइम वगैरह भी है। बात दोस्तों करते हैं म्यूजिक की, तो म्यूजिक भी अवेलेबल है, वीडियो भी अवेलेबल है। तो यहाँ पे Flipkart शायद इसी का कुछ कॉम्पिटिटर जो है वो लॉन्च कर सकता है इंडियन मार्केट में। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे Xiaomi की तरफ से एक और नया प्रोडक्ट। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है मी कैरियोके ब्लूटूथ हेडफोन्स की, और यहाँ पे दोस्तों है इनका एक लिमिटेड एडिशन जो कि होने वाला है फॉरबिडन सिटी वाला। हालांकि दोस्तों ये ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है प्रोडक्ट, लेकिन यहाँ पे हो गया है फोटोज में कुछ लीक। Xiaomi है ना भैया, छोटे वाले ईयरफोन से लेके बड़े वाले हेडफोन से लेके स्पीकर से लेके मोबाइल से लेके टीवी से लेके एसी, पता नहीं क्या क्या कैसे कैसे बनाते रहते हैं। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के निकल के आता है यहाँ पे गूगल के जी बोर्ड कीबोर्ड को लेके, और यहाँ पे दोस्तों इसमें भी जो नंबर्स ऑफ लैंग्वेजेस हैं जो भैया करता है ये Support, वो दोस्तों हो गया है 500 से भी ज्यादा। मतलब क्या आपको मालूम है कि 500 से ज्यादा लैंग्वेज आप सिर्फ एक कीबोर्ड के जरिए जो है वो इस्तेमाल में ले सकते हैं। वैसे दोस्तों आपके पास में कौन सा कीबोर्ड है बताना जरूर नीचे कमेंट्स में। और आप जब टाइपिंग करते हैं तो hindi में करते हैं या करते हैं अपनी रीजनल लैंग्वेज में भैया, फिर चाहे वो हो hindi, पंजाबी, गुजराती या मराठी वगैरह, बताना जरूर नीचे कमेंट्स में। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के निकल के आता है यहाँ पे जियोनी की तरफ से, और आपको दोस्तों मालूम होगा जियोनी भैया India में एक बार काफी जोरदार धूम सी मचा रहा था। यहाँ पे दोस्तों लेके आता था तरह तरह के एडवर्टीजमेंट्स, और यहाँ पे दोस्तों ऑफिशियली भैया फाइल कर दी है बैंक्रप्सी जियोनी ने, जहां पे दोस्तों फिलहाल इसको देना है पैसा अपने कुछ 600 से भी ज्यादा सप्लायर्स को, और जो टोटल दोस्तों अमाउंट निकल के आती है वो है ऑलमोस्ट $3 बिलियन।
लेकिन जियोनी बोलते हैं हमारे पास तो पैसा है ही नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी एक तरीके से समझ लो हो गई है बंद, कर दी है फाइल बैंक्रप्सी। देखो आगे और कौन सी कंपनीज आती हैं जियोनी के पीछे इसी लाइन में, क्योंकि सभी तो खैर अच्छा काम नहीं कर रही हैं इंडियन मार्केट में। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे भैया एक नए टाइप के सिस्टम को लेके, जो कि एक साथ दोस्तों यहाँ पे 10 डिवाइसेस को वायरलेसली पावर प्रोवाइड कर सकता है। तो यार ये एक अच्छी बात है जहाँ पे दोस्तों जो पावर डिलीवरी है वो हम कर पाए वायरलेस तरीके से, और वो भी मल्टीपल डिवाइसेस तक। तो यहाँ पे भी आगे चल के देखते हैं कि रियल लाइफ में हम जो है वो इलेक्ट्रिसिटी को वायरलेसली कैसे ट्रांसमिट कर पाए, और मतलब बस ऐसा हो कि भैया कमरे में अपन घुसे ना तो घुसते ही मोबाइल भी चार्ज होना शुरू हो जाए, लैपटॉप भी चार्ज होना शुरू हो जाए, जो बल्ब ऊपर लगा रखा है वहां तक कोई बिजली का तार ना पहुंचे। एक न एक दिन तो खैर ये काम भी हो ही जाएगा। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे लंदन के गैटविक एयरपोर्ट की तरफ से, और वहां पे भैया एक ड्रोन की वजह से काफी ज्यादा परेशानी हो रही है। और ऐसे दोस्तों जो एयरपोर्ट है उस पर बहुत सारे लोग जो है वो फंसे थे बीच में, जहां पे भैया जो ड्रोन है उसके चलते एयरपोर्ट को बंद करना पड़ गया। पहले एक बार ड्रोन दिखा तो एयरपोर्ट थोड़ी देर बंद रहा, फिर दोबारा जो है वो शुरू किया दोस्तों यहाँ पे रनवे को, लेकिन उसके बाद में दोबारा ड्रोन दिखा तो भैया दोबारा बंद करना पड़ गया। और ऐसे में दोस्तों जो पुलिस है वो ड्रोन को शूट भी नहीं कर रही है, वरना ऐसा ना हो कि भैया जो गोलियां आसपास से और बाकी निकले वो कहीं जाके किसी का नुकसान पहुंचाएं। तो ऐसे में यहाँ पे कुछ 10,000 पैसेंजर्स जो हैं उनका ये फर्क पड़ा है दोस्तों यहाँ पे जो एयरपोर्ट में फंसे हुए हैं। और ऐसे में जो फाइन है, जो सजा है वो भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या करें, ड्रोन्स का यही है कि क्योंकि दूर बैठ के उड़ा रहा होगा लेने के लिए मजे, और एयरपोर्ट जो है वो बंद करना पड़ गया। और ऐसे में बड़े बड़े सिटीज में दोस्तों जब एयरपोर्ट बंद होता है तो मतलब मिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान होता है। तो ऐसे में यही फिलहाल सामना करना पड़ रहा है लंदन के गैटविक एयरपोर्ट में। लेकिन India में चिंता की बात नहीं है, जो रेगुलेशंस वगैरह हैं वो बड़े आराम से भैया अभी आ गई हैं। आप बस कर लो ड्रोन को रजिस्टर, उसके बाद में अगर उड़ाओगे ना प्रॉपर तरीके से तब कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे भैया जियो के 4G download speeds को लेके, और नवंबर के महीने में भी भैया ये रहा लिस्ट में सबसे ऊपर। तो मतलब अब तो आदत सी हो गई है भैया पहले नंबर पे आने की, और Airtel को लगता है लगभग अभी आदत सी हो गई है लास्ट नंबर पे आने की, जहां पर दोस्तों जियो को मिली है कुछ स्पीड्स 20.3 Mbps की, और हालांकि Airtel लास्ट नहीं आया, लेकिन फिर दोस्तों स्पीड जो है वो है 9.7 Mbps की। और ये दोस्तों फिलहाल कुछ बात डाउनलोड स्पीड्स की। मैं आपको दोस्तों बताता हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग सिनेरियो में कुछ टाइम पहले हैदराबाद में था, जहां पे मुझे एक वीडियो अपलोड करनी थी। मैंने अपने Airtel की स्पीड जब चेक करी तो वहां पे डाउनलोड स्पीड थी कुछ 60-70 Mbps की, मतलब बड़ी ही कमाल। अपलोड कितना था 0.5 Mbps। मतलब मेरे को लगा कि यार भैया क्या मैंने पाप कर दिया, डाउनलोड जो है वो दिया जा रहा है Airtel, लेकिन अपलोड वहां पे कुछ मैं वीडियो कर नहीं पाया because जो स्पीड थी वो थी सिर्फ 0.5 Mbps की। दोस्तों बात करते हैं अगली अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे Xiaomi के Mi Pay को लेके, और ये दोस्तों भैया India में आ गया है, जहां पर दोस्तों फिलहाल जो है वो आप बन सकते हैं इसके बीटा टेस्टर।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये अभी कंप्लीट करने वाला है बाकी जो है दोस्तों पेमेंट सर्विसेज, फॉर एग्जांपल बात होती है गूगल पे या सैमसंग पे वगैरह की, जहां पे दोस्तों Xiaomi के पास में एक बहुत ही बड़ा यूजर बेस है, तो ऐसे में शायद ये चीज जो है वो काफी तेजी से आगे बढ़े। खैर देखते हैं आगे हमको यहाँ पे इसके बारे में और क्या डिटेल्स मालूम चलती हैं। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे इसरो की तरफ से। और यहाँ पे दोस्तों इसरो जो है वो अभी अपना एक फोकस क्लियर करते हुए दोस्तों बात कहता है कि अभी जो फोकस है वो है बड़ी और हैवी सैटेलाइट्स को लॉन्च करने का, और यहाँ पर दोस्तों ये जाने वाली हैं GSLV rockets के साथ में, तो मतलब उसमें रॉकेट्स की कैपेसिटी है उसको बढ़ाया जाएगा और उसके बाद में जो भारी भरकम सैटेलाइट्स उनको दोस्तों लॉन्च करने का काम करने वाला है इसरो। देखते हैं यहाँ पे कि अभी और क्या टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट्स हमको देखने को मिलते हैं इसी मामले में। दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की, निकल के आता है यहाँ पे Honor V20 के मसराटी एडिशन को लेके। भैया इसकी भी एक फोटो हो गई है लीक, और यहाँ पर दोस्तों आती है सामने प्राइस जो कि है करीब करीब 30,000 33,000 रुपए के आसपास अलग अलग वेरिएंट्स के लिए। तो India में अगर ये फोन्स इन्हीं प्राइसेस पे आए तो मतलब मजा आ जाए, लेकिन खैर देखते हैं कि ये फोन्स India में खैर आते भी हैं या नहीं। और यहाँ पर दोस्तों लास्ट अपडेट निकल के आता है iPad Pro को लेके। बहुत ही कमाल टैबलेट है, काफी अच्छा दोस्तों डिवाइस यहाँ पे लॉन्च किया है एप्पल ने, लेकिन उसके अंदर एक प्रॉब्लम ये है कि भैया अगर आप जोर लगाएंगे थोड़ा सा भी तो वो मतलब बेंड दोस्तों है वो हो जाता है, और अगर ज्यादा ही जोर लगा दिया तो मतलब वो जो है वो पूरा चिथड़े चिथड़े अलग अलग हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों कुछ दोस्तों ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि बॉक्स में से जब वो निकाल रहे हैं पहली बार अपने इस आईपैड को, तो भी वो हल्का सा जो है वो बेंड हो रहा है। तो मतलब ऐसे में एप्पल जो है वो एक्नॉलेज करता है इस चीज़ को, लेकिन बोलता है कि नहीं ये तो कोई मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है ही नहीं, इससे उसकी परफॉर्मेंस पे तो फर्क ही नहीं पड़ रहा ना, डिवाइस तो बड़ा ही अच्छा है। कमाल करते हो यार एप्पल। खैर मेरा आईपैड प्रो फिलहाल एकदम बढ़िया चल रहा है, लेकिन जो बेंड हो रहा है उसको लेके कुछ तो करो। ये बोल देना कि डिफेक्ट नहीं है मैन्युफैक्चरिंग का, यार इससे तो खैर काम नहीं चलेगा, because ये इनफैक्ट अपने आप में काफ़ी महंगा और काफ़ी एकदम मतलब प्रीमियम प्रोडक्ट है आपका, उसको लेके अगर ऐसे हाथ झड़का के साइड हट जाओगे तो कैसे काम चलेगा दोस्तों। बस फिलहाल तो इतना ही, देखने के लिए आपका धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।